नमस्कार, आप सभी का against Corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर हम भारतीय वासियों को क्या करना चाहिए, इसके बारे में मैं आपसे खुलकर आज बात करना चाहता हूँ। आप सभी भारतीय हमें अवश्य सपोर्ट करेंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। इसलिए हम सभी भारतीयों से निवेदन पूर्वक, आग्रह पूर्वक कहना चाहता हूँ कि इस अमृत महोत्सव के अवसर पर हम भारतीयों को एक संकल्प अवश्य लेना चाहिए। चलिए, इस चैनल से जो पहली बार जुड़े हुए हैं, पहली बार देख रहे हैं, वो अवश्य लाल कलर का बटन है सब्सक्राइबर का, उसे दबा लें तथा ऑल पर भी क्लिक कर दें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हम सभी भारतीयों को आसानी से इसकी जानकारी हो सके और इसका वे लाभ उठा सके। तो चलिए, मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से आज suchna ka adhikar adhiniyam 2005 का प्रयोग क्यों करना चाहिए, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आप लोग लगातार बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को देखेंगे, क्योंकि हमारे भारत में भ्रष्टाचार इतना फैल चुका है कि अब इससे न्यायालय भी पीड़ित हो गया है। अब भ्रष्टाचार न्यायालय को भी अपने चंगुल में फंसा लिया है। जो कोई न्यायालय का चक्कर लगा रहे होंगे या लगाए हैं कभी, उसे अच्छी तरह मालूम होगा कि अब न्यायालय में भी भ्रष्टाचार फैलता जा रहा है और न्यायालय भी अब इससे अछूता नहीं है। यह मैं निर्भीक होकर स्पष्ट शब्दों में कह रहा हूँ, जो कोई इससे पीड़ित होंगे वो उन्हें तो अवश्य इसकी अनुभूति हो गई होगी, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हर भारतीय को इसकी जानकारी पीड़ित होने के पहले हो जाए और वो इसके खिलाफ अपने अधिकार का प्रयोग कर भ्रष्टाचार से भारत को मुक्त कर सके। तो चलिए, मैं देख रहा हूँ, अब आप लोग भी इसे अवश्य पूरी स्किप किए हुए बिना देखेंगे। suchna ka adhikar adhiniyam 2005 RTI कहलाता है, जिसका फुल फॉर्म है राइट टू इंफॉर्मेशन। हम लोगों को सूचना प्राप्त करने का एक मौलिक अधिकार प्राप्त है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर मैं अपने देशवासियों से कहना चाहता हूँ कि पहला, हम सभी देशवासियों को suchna ka adhikar मौलिक अधिकार के रूप में प्राप्त है, क्योंकि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। लोकतांत्रिक व्यवस्था में आम आदमी ही देश का असली मालिक होता है। हम आम जनता को ही सरकार को चुनने को कहा जाता। सरकार का हर नागरिक सॉरी, भारत का हर नागरिक इस सरकार को चलाने के लिए टैक्स देता है। इस कारण भी नागरिक को यह जानने का हक है कि उसका पैसा कहाँ खर्च किया जा रहा है। हम लोग हर आदमी, चाहे वह गरीब हो या अमीर हो या किसी भी क्षेत्र के हों, किसी भी संप्रदाय के हों, किसी भी धर्म के हों, चाहे कोई भी हो, किसी न किसी रूप से हम लोग अवश्य सरकार को टैक्स देते हैं, क्योंकि हम जो वस्तु खरीदते हैं उस पर टैक्स लगता है। आजकल तो अब जीएसटी टैक्स हो गया है, आप लोग भी अवश्य जानते हैं। तो उस टैक्स के पैसे से ही सरकार चलती है और सरकार के अधिकारी उस पैसे को मनमानी ढंग से खर्च किया करते हैं। कभी-कभी कितने घोटाले का उजागर होता है, आप लोग सुने ही होंगे। तो वो सारा पैसा हम आम जनते का ही। दूसरा, इस कारण हम सभी देशवासियों को आज़ादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर यह संकल्प लेना चाहिए कि हम जिस सरकार को चुने हैं वह हमारे पैसे को किस प्रकार खर्च कर रही है। यह तभी हम जान सकते हैं जब हम सरकार के सभी विभागों को RTI लगाकर सूचना की मांग करेंगे। इसलिए हम सभी भारतीयों को RTI का प्रयोग अवश्य करना चाहिए, जिससे भारत के सभी सरकारी कार्यालयों विभागों में हो रहे खर्च हो रहे काम के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकें। तीसरा है, भारत को हम अब हम भारतीयों को एक साथ मिलकर इस सोने की चिड़िया कहे जाने वाले भारत को भ्रष्टाचार से मुक्ति दिला सकेंगे। यह तभी संभव है जब हम सभी जागरूक होकर एक साथ suchna ka adhikar का प्रयोग कर अपनी सरकार से हिसाब की मांग करेंगे। जब हम सभी भारतीय अधिकांश रूप में RTI का प्रयोग करके अधिकांश विभाग से सूचना मांगेंगे तो अधिकारी अपने कर्तव्यों को, अपने कार्यों को स्वसमय करेंगे, तो हम लोगों को भ्रष्टाचार से मुक्ति दिलाने में, भारत को मुक्ति दिलाने में, भ्रष्टाचार में आसानी होगी। इसलिए हम सभी भारतीयों को एक साथ मिलकर एकजुट होकर भ्रष्टाचार के खिलाफ RTI का प्रयोग करना चाहिए। चौथा, भ्रष्टाचार भारत में अब इतना फैल चुका है, अब कुछ न्यायालय भी इसके चंगुल में फंस गया है। मैं भारत के बिहार राज्य के कई न्यायालयों का चक्कर काट चुका हूँ, जहाँ हमने भ्रष्टाचार होते हुए खुलेआम देखा है। जो कोई न्यायालय का चक्कर काटे होंगे वो अवश्य देखे होंगे कि न्यायालय में भी अब भ्रष्टाचार व्याप्त रूप से फैलता जा रहा है।
पांचवा, भ्रष्टाचार को कोई सरकार नहीं मिटा सकती, क्योंकि सरकार के अधिकारी ही भ्रष्टाचार को बढ़ावा देकर हम आम जनता के मन में यह अवधारणा बना दिए हैं कि पैसे के बिना कोई काम ठीक से नहीं होता। न्यायालय में भी कभी पेशकारी के नाम पर तो कभी नकल निकालने के नाम पर भ्रष्टाचार होता है। अब तो डेट देने के नाम पर भी न्यायालय में भी रुपया मांगा जाता है, नहीं देने पर अभिलेख को भी गुम कर दिया जाता है। इस तरह की शिकायत मुझे कॉल करके भी दी गई है। सर, अब न्यायालय से भी सौ समय नकल नहीं निकल पाता है और जब न्यायालय को भी RTI लगाता हूँ तो वो भी सौ समय जानकारी नहीं देते हैं। ऐसा मेरे साथ भी हो चुका है। इसलिए आज मैं आप लोगों को निवेदन पूर्वक, आग्रह पूर्वक एक साथ अपील करना चाहता हूँ कि हम सभी भारतीय एकजुट होकर RTI का अधिक से अधिक प्रयोग करें और न्यायालय में भी RTI लगाकर अपने केस से संबंधित जानकारी निसंदेह ले सकते हैं। जब हम लोग RTI लगाएंगे तो इस सर हर क्षेत्र के हर पदाधिकारी पर दबाव पड़ेगा और वो ठीक से काम करेंगे। ऐसा तभी होगा जब हम लोग अधिकांश कार्यालयों में अधिक से अधिक RTI लगाकर अपने कार्य की, अपने सूचनाएं की, जो भी आप जानना चाहते हैं उसकी जानकारी मांगेंगे। जय हिंद।